नमस्कार दोस्तों, welcome back to Money Matters. आज बात करेंगे चंबल फर्टिलाइजर के ऊपर। लास्ट महीने सबसे ज्यादा जिस स्टॉक पे क्वेश्चन आए थे उसमें चंबल फर्टिलाइजर भी एक नाम था। तो आज इस वीडियो को देख लेते हैं। कंप्लीट एनालिसिस मैंने करी है, पिछले कुछ दिनों से मैं भी बाहर था, लेकिन आने के बाद जब एनालिसिस करी तो मुझे लगा इस पर वीडियो दिया जाना चाहिए। और आपका भी कोई क्वेश्चन हो कमेंट में आपको बताने में संकोच करना नहीं है। बिंदास आप नाम लिखिए, किस कंपनी में वीडियो चाहिए। जैसे चंबल का नंबर लगा है, आपकी कंपनी का नंबर भी लगेगा और मेरी कोशिश होगी क्वालिटी एनालिसिस आपको दे सकूं। जो भी हम बात करेंगे वो टेक्निकल एनालिसिस की है, फंडामेंटल की है, वो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन के लिए है, सिखाने और समझाने के लिए। किसी टाइप से वो डायरेक्ट बाय सेल होल्ड की रिकमेंडेशन के तौर पे नहीं है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब करते हैं चंबल फर्टिलाइजर के ऊपर बात। स्टॉक में आपको दिख रहा होगा कि वीकली चार्ट हमने खोल रखा है कंपनी का। देखिए अभी तक अपने हाई से जो करेक्शन हो गया है वो लगभग इक्यावन परसेंट का यहाँ पे करेक्शन कंपनी ने कर दिया है, लगभग बाईस परसेंट का करेक्शन कंपनी ने किया है इस वेव में। इससे पहले जो पीछे की वेव थी, जो कोविड वाली थी और दो हज़ार अठारह के बाद जो गिरावट आई थी, उसमें भी कंपनी पचपन परसेंट अपने हाई से टूटी थी। अभी जहां ये टूटी है इसके लिए दो सौ पचास एक इंपॉर्टेंट लेवल बना है और अगर और भी नीचे जाता है तो ये प्रीवियस कोविड के जो प्री कोविड हाईज है सबसे इंपॉर्टेंट रेंज होंगे, यानी ये पूरी एक रेंज जो है वो डिमांड जोन है। तो स्टॉक उस रेंज के आसपास खड़ा है, तो क्या इस स्टॉक को देखा जाए, बाय किया जाए ट्रेडिंग के लिए, इन्वेस्टिंग के लिए, या फिर कहीं से भी पड़ा है तो बेच के भागा जाए और इस स्टॉक से एग्जिट लिया जाए। करा क्या जाए, क्योंकि बहुत से लोग ऊपर से भी फंसे हुए हैं तो वो भी जानना चाह रहे थे। करते हैं इस वीडियो की शुरुआत। सबसे पहले देखते हैं चंबल फर्टिलाइजर्स के फंडामेंटल्स। तो अब हमारे सामने है चंबल फर्टिलाइजर्स के फंडामेंटल्स। ध्यान से देखिए, कंपनी का पूरा डाटा है। मार्केट कैप है बारह हजार करोड़ के लगभग की, बुक वैल्यू एक सौ सत्तर के आसपास है और दो सौ नब्बे पे भी स्टॉक चल रहा है। स्टॉक का पी ग्यारह का है, इंडस्ट्री का पी देखा जाए तो वो इक्कीस का है। ये भी एक बढ़िया चीज दर्शाता है, कंपनी अपनी इंडस्ट्री से कम ट्रेड करती है। आरओसी आरओई दोनों पंद्रह के आसपास और ऊपर है, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, एक जेन्युइन कंपनी कह सकते हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी मानी जाएगी, डेट कंपनी के ऊपर काफी कम है, ये भी अच्छा माना जाएगा। यहां पर प्रॉफिट की ग्रोथ की बात की जाए तो ये नेगेटिव पॉइंट है, अच्छा नहीं कह सकते। मार्केट कैप टू सेल्स को मैं बहुत अच्छा कहूंगा, बहुत बढ़िया है। पीजी रेशियो भी बहुत अच्छा है। फ्री कैश फ्लो पांच साल का जबरदस्त है, मतलब मुंह में पानी आने लायक वैल्यूएशन है। और यहां पर अगर बात की जाए कि रिटर्न ओवर लास्ट टेन इयर्स में तो बाईस परसेंट सीएजीआर से कंपनी बढ़ती है, बाईस तेईस परसेंट सीएजीआर से। ईपीएस इस कंपनी का देखो दो सौ नब्बे पे शेयर ट्रेड करता है और ईपीएस चल रहा है लगभग पच्चीस रुपए के आसपास, तो नौ परसेंट का ईपीएस है करंट मार्केट प्राइस को देखते हुए। तो ऐसे वैल्यूएशंस तो जबरदस्त होते ही हैं, ये तो हमें मानना पड़ेगा। अब यहां पर अगर हम बात कर लें इस कंपनी के पिछले यहां पर क्वार्टर्स की और उनके रिजल्ट्स की, तो वो आप ध्यान से देखिए, ये कई क्वार्टर्स के रिजल्ट है जो आपके सामने चल रहे हैं। लेटेस्ट क्वार्टर में देखिए कंपनी ने पचपन सौ छप्पन सौ करोड़ के लगभग की सेल्स करी, प्रॉफिट कंपनी ने तीन सौ चालीस करोड़ के आसपास दिया। कंपेयर किया जाए इसी को पिछले साल से तो बहुत अच्छी सेल्स थी, वो टूटी है यहाँ पे, ये हमें मानना होगा। बात कर लेते हैं प्रॉफिट के, तो यहाँ पे तीन सौ बयालीस करोड़ ही प्रॉफिट था और इस साल सिर्फ तीन करोड़ कमाया है, जबकि सेल्स सोलह सौ करोड़ रुपए कम हुई है, फिर भी सोलह सौ सत्रह सौ करोड़ की सेल्स कम करके भी तीन करोड़ रुपए ही कम प्रॉफिट आया। इसका कारण क्या? The simple reason was margin. देखिए मार्जिन जहां आठ परसेंट थे और यहां ग्यारह परसेंट मेंटेन किए तो कंप्लीट डिफरेंस वहां आ जाता है। बट नेगेटिव पॉइंट है कि सेल्स टूटी है, ये हमें ध्यान रखना होगा और ये हमारे लिए नोट डाउन करने वाली बात भी होनी चाहिए। आगे बात करते हैं, अगर हम क्वार्टर रिजल्ट्स को देखें तो पिछले क्वार्टर से यहाँ पे थोड़ा बहुत बड़ा है।
पीछे की हिस्ट्री में देखोगे तो मार्च का क्वार्टर इसके लिए हमेशा खराब रहता है। देखिए मार्च के क्वार्टर में कुछ इतना नहीं होता, क्योंकि ये कंपनी काम क्या करती है, यूरिया बनाती है, फर्टिलाइजर्स जो है उनके अंदर डीलिंग करती है, तो इस कंपनी के लिए मार्च का क्वार्टर इतना अच्छा कभी नहीं रहता है। अगर उससे भी पीछे मैं जून में जाऊं, यहां पर 21 में, तो देखिए इसमें भी कुछ खास नहीं था, वहां से तो बहुत अच्छी ग्रोथ है, यहां से कम है 22 से, और पीछे अगर जून 20 में जाए तो भी ठीक ठाक थी, वहां पर भी इतनी ज्यादा नहीं थी। बट अच्छी बात क्या थी उस टाइम पे, जून 21 के प्रॉफिट देखो 381 करोड़ के और अभी 340 करोड़ के, तो क्या शेयर गिरेगा नहीं? 100% गिरेगा। हाईएस्ट एवर प्रॉफिट कंपनी ने दिया था 500 करोड़ के लगभग का सितंबर 2021 में। उसके बाद कंपनी की सेल्स 8000 करोड़ से ऊपर की आई, लेकिन प्रॉफिट्स वो आ ही नहीं पाए। तो क्या शेयर टूटेगा नहीं? बिल्कुल टूटेगा। और मार्केट इन चीजों को ऑलरेडी बहुत पहले ही डिस्काउंट कर लेगा, मार्केट इन चीजों का पहले ही जो ब्यौरा है वो नाप लेगा कि भाई साहब कितना जाओगे, कैसे जाओगे। एक दो क्वार्टर पहले ही टॉप लगते हैं और एक दो क्वार्टर के आसपास ही बॉटम बन जाते हैं। आगे चलते हैं, अगर ईयरली पीएनएल देखा जाए तो हमें हिस्ट्री का मालूम चलेगा कंपनी की हिस्ट्री रही कैसे है और इसने परफॉर्मेंस दी कैसे है। तो राइट नाउ देखिए कि यहाँ पे सेल्स में तो जबरदस्त 3-4 साल में ग्रोथ है, इस साल भी जो ट्रेलिंग 12 मंथ की सेल्स है वो भी जबरदस्त रहने का अनुमान है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये पिछले साल के प्रॉफिट है 1034 करोड़, जो मार्च 23 का प्रॉफिट था। मार्च 22 में वहां 1500 करोड़ से ऊपर का प्रॉफिट था और 1700 करोड़ से ऊपर का प्रॉफिट 21 में था। तो अगर वहां से आपकी सेल्स डबल हो रही है बट आपके प्रॉफिट्स नहीं बढ़ रहे, रीजन क्या है? रीजन है मार्जिन, 19% से आप 7% पे आ गए, आपके मार्जिन आपसे मेंटेन नहीं हो रहे, लेकिन आपकी सेल्स बढ़ रही है, ये अच्छी चीज होगी क्योंकि मार्जिन आप आगे मेंटेन कर पाओगे। तो, तो उस टाइम पे आपके प्रॉफिट्स बहुत जबरदस्त रहेंगे। और हमेशा क्या यही प्रॉफिट रहेंगे? अगर हाँ तो कंपनी खराब हो जाएगी, अगर ना धीरे धीरे ग्रोथ आनी है, जैसे पीछे भी हुआ है कि कंपनी ने बीच में अच्छे प्रॉफिट पोस्ट करने के बाद कम प्रॉफिट पोस्ट किए थे, जैसे आपको यहां पर भी दिख रहा होगा, तो उसके बाद अगर ग्रोथ आनी है फ्यूचर में तो इस कंपनी को फिर कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि फिर जबरदस्त ग्रोथ निकल के आएगी। आगे चलते हैं, यहां पर हम कंप्लीट डाटा को समझते हैं कि प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ रही कैसे है। सेल्स की ग्रोथ को देखिए 10 सालों में 13% के लगभग से बढ़ी है, 5 साल में 30%, 3 साल में 32% और ट्रेलिंग 12 मंथ में 32%। अगर मैं 10 साल का डाटा लूं और पिछले 5 साल का लूं तो आपको पता चल रहा होगा कि 25-30% की सेल्स बढ़ रही है। पूरे 10 साल को देखा जाए तो 13% से सेल्स ग्रो की है, यानी पिछले 5 साल में कंपनी में एक टर्न अराउंड स्टोरी यहां पर हमें होती हुई नजर आ रही है। इस बात को आप मानेंगे। आगे चलिए प्रॉफिट की ग्रोथ देखिए, यहाँ पे प्रॉफिट की ग्रोथ 18, 16, 3 साल में माइनस गई है, ट्रेलिंग 12 मंथ में माइनस गई, जो हमने देखा भी था। लेकिन अगर 5 साल और 10 साल का जिनका व्यू रहता है उनके लिए देखिए यहां पर कंसिस्टेंटली प्रॉफिट बना है, कंपनी ने पिछले सालों में बनाया है। आगे चलते हैं तो इस कंपनी को हम फंडामेंटली खराब नहीं कह सकते। यहां पर रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए 21, 20, 24, 23, 15 इस टाइप से है, तो मैं अगर 20% का रिटर्न ऑन इक्विटी मानूं नेट तो भी बहुत अच्छा माना जाएगा। और स्टॉक प्राइस सीएजीआर हर बार देखिए आप यहाँ पे जिसने भी 3 साल स्टॉक को रखा है मिनिमम उसको 20 टका से ज्यादा रिटर्न मिले, यानी हर साल उसकी कैपिटल 20% से बढ़ गई। 5 साल रखा है तो 16% से बढ़ती है और 10 साल में 23% से स्टॉक प्राइस सीएजीआर ग्रो करता है। क्लियर पता चलता है कि अगले 5 साल कोई रखता है तो 20% सीएजीआर से उसको रिटर्न्स मिलते हैं, तो कैपिटल डबल से ज्यादा हो सकती है। ये बात ये स्टॉक हमें बता रहा है।
आगे बात करते हैं यहाँ पर कंपनी के हमारे बैलेंस शीट के ऊपर। बैलेंस शीट पे बहुत इंटरेस्टिंग चीज मुझे देखने को मिली। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए कंपनी के रिजर्व्स, ये देखिए रिजर्व्स किस तरीके से लगातार पिछले कई सालों से बढ़ते जा रहे हैं। आप रिजर्व्स को देखिए और यहीं पे आप उल्टा डेट को देखिए, डेट कितना हाई था उसको कम किया गया, कम किया गया और ये हर साल डेट जो है वो रिडक्शन पे जा रही है। ये एक अच्छा साइन इस कंपनी के लिए हमें मानना होगा। जो पॉइंट अच्छा है उसे अच्छा कहेंगे, जो खराब है उसे खराब कहेंगे। बात कर लेते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट वाइज ब्रेकअप की, तो पैसा कहाँ से कैसे आता है। यूरिया से ही इसकी ज़्यादातर रिवेन्यू आती है 51% के लगभग की, और उसके बाद में यहाँ पर जो आप देख सकते हो पोटेसिक उससे 45% और जो कि सीपीसी और एसएन है वहाँ से 3.5% की रिवेन्यू जो है वो कंपनी क्लॉक करती है। ये हमें पता होना चाहिए। इसका पूरा बिजनेस कहाँ पे डिपेंडेंट है, ज़्यादातर यूरिया पे और यहाँ पे पीएनके पे। अब कमाती कहाँ से पैसा है, लोकेशन ऑल ओवर इंडिया में काम है और कहीं नहीं, खाली इंडिया में काम है इसका, आउट ऑफ इंडिया कोई भी काम इसका नहीं है। फिर बात करते हैं शेयर होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग में देखिए प्रमोटर्स के पास अच्छी होल्डिंग है, 60% से ज़्यादा की होल्डिंग है। पब्लिक के पास 17% है, म्यूचुअल फंड भी अच्छा माल रखते हैं, एफ I Is भी और डी I S भी, यानी म्यूचुअल फंड डी I S ही हो गए, यानी पब्लिक के पास 17-18% की होल्डिंग है, 80% से ज़्यादा माल बड़े प्लेयर्स के पास है। आगे बात करते हैं, इसको अगर हम डिटेल में समझना चाहें तो एक चीज़ देखिए, प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पिछले कुछ सालों से आप लगातार देखिए, कोशिश करिए, यहाँ पर लगातार बढ़ते जा रही है, चाहे वो पॉइंट्स में बढ़े वो बढ़ती जा रही है, इस बात को हमें मानना होगा। और एक चीज़ हमें और भी ध्यान में देनी होगी कि पब्लिक यहाँ पर आप देखिए पिछले कुछ क्वार्टर में पब्लिक ने भी थोड़ा बहुत माल बढ़ाया है, डी I Is ने कम किया है, एफ I Is ने पिछले एक क्वार्टर में माल थोड़ा सा इसमें इंक्रीज किया है, यानी प्रमोटर्स और एफ I S D I S के पास अभी भी हमें लगभग 80-82% का माल देखने को मिल जाता है। ये देखिए ये सारी चीज़ हुई फंडामेंटली, और यहाँ पर ये पता चल गया कंपनी का बिजनेस साउंड है, कंपनी फंडामेंटली अच्छी कह सकते हैं, खराब नहीं कह सकते, बहुत बढ़िया हम कह सकते हैं। लेकिन क्या चार्ट सही है इसका? लेट्स डू चार्ट पे चर्चा। तो ये हमारे सामने चल रहा है चंबल फर्टिलाइजर का चार्ट। यहाँ पर हमें पता चलता है कंपनी का बिहेवियर है पचास बावन परसेंट पचपन परसेंट गिरती है, स्मॉल कैप कंपनी गिर सकती है, वो हमें दिख रहा है, पीछे भी गिरी है अभी भी गिर सकती है, ये हमें पता है। फिलहाल ये देखते हैं वीकली चार्ट पे इंपॉर्टेंट चीजें क्या है, क्या चार्ट बुलिश है या बेरिश है, वो सारी चीजें हमें नोट डाउन करनी होगी। अगर मैं इस चार्ट को देखूं तो एक चीज पता चलती है, यहाँ पर एक मेजर डिमांड जोन जो है वो क्रिएट हो रखा है। अब ये रेंज कितनी है, ढाई सौ रुपए से लेकर दो सौ रुपए तक की। मैं लिख देता हूं टू हंड्रेड टू टू फिफ्टी की मेजर डिमांड जोन है, जिसके पास स्टॉक ने यहां पर आकर क्या बनाया, डबल बॉटम बनाया। यहां पर डबल बॉटम जो है इसने क्रिएट किया और यहीं से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। बट स्टॉक के लिए ऊपर के इंडिकेशन कब क्लियर होंगे वो अभी हम आगे बात करेंगे। वीकली चार्ट अभी क्या बोलता है, वीकली चार्ट बोलता है कि हम इस वेव के अंदर चिपके हुए हैं, ना तो इस वेव के ऊपर जा रहे हैं ना इस वेव के नीचे आ रहे हैं, यानी ये 315 और नीचे में 250, इस रेंज के अंदर वीकली चार्ट घूम रहा है। So this can be considered as no trading zone. हाँ या ना, इसका जवाब आपको वीडियो में आगे मिल जाएगा। लेकिन अभी तक इतना पता चलता है कि यहाँ इस रेंज के अंदर स्टॉक जो है फंसा हुआ है और ये हमें पता है। अगर गिरावट को आप देखेंगे आपको पता लगेगा ये गिरावट जो होनी थी ये सिर्फ 3-4 महीनों के अंदर हुई थी और ये हुई थी अप्रैल 22 से, मैं लिख देता हूं ए पी आर 22 से लगभग जुलाई 22 में, 3 महीने के अंदर जो होनी थी गिरावट वही हुई। पिछले 12 महीने से तो स्टॉक इसी रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। ये अभी हम मंथली चार्ट पे देखेंगे, लेकिन वीकली चार्ट आज की डेट में क्या बोलता है? क्या वीकली चार्ट बुलिश है या बेरिश है? जी वीकली चार्ट अभी बुलिश होने जा रहा है, बेरिश होने के इंडिकेशन खत्म हो रहे हैं और यहाँ पे बुलिश होने के इंडिकेशन जो वो खुलते हुए में नजर आ रहे हैं। ये चंबल फर्टिलाइजर का वीकली चार्ट बोलता है। Let's have a look at monthly chart. देखते हैं मंथली चार्ट क्या बोलता है, क्योंकि कई बार पिक्चर जो है वहां पर भी अच्छे से क्लियर हमें हो जाती है। तो चलिए इसको कन्वर्ट किया हमने मंथली चार्ट पे। Let's have a look. ये देखिए मंथली चार्ट खोला। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये जो गिरावट थी अप्रैल में शुरू हुई थी, अप्रैल 22 में, और देखिए यहाँ पर ये लगभग जुलाई या अगस्त 22 में, ये देखिए जुलाई 22 में ये गिरावट रही। तो जो तीन चार महीने के अंदर करेक्शन होना था वही हुआ। उसके बाद अगर आप देखेंगे डाटा को तो पिछले 12 महीने से तो <laughs> एक साल डेढ़ साल से तो स्टॉक इसी रेंज में ही घूम रहा है, कुछ नहीं कर रहा। और उसमें भी छः आठ महीने से देखिए स्टॉक इसी रेंज के अंदर टाइम पास करे जा रहा है, कुछ मेजर एक्शन यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है। ये ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। अगर आप पीछे जाकर देखेंगे आपको पता लगेगा स्टॉक का बिहेवियर ऐसा ही है, ये ऐसे ही करता है, कई सालों तक नहीं चलता और फिर चलता है तो जबरदस्त रिटर्न देता है। ये हमें मानना होगा और स्टॉक का बिहेवियर ऐसा रहा है। आगे चलते हैं मंथली चार्ट पे। क्या मंथली चार्ट बुलिश है या बेरिश है, ये कैसे पता चलेगा? तो फिलहाल देखिए मंथली चार्ट यहाँ पर आ, ये क्लियर बता रहा है कि यहाँ पे नो ट्रेड जोन के अंदर मंथली चार्ट जो वो घूम रहा है। तो मंथली चार्ट के क्लियर बुलिश होने के इंडिकेशन तो 320-25 की रेंज के ऊपर आते हैं और वीकली चार्ट कहते हैं 315 के ऊपर के, और इसके आ रहे हैं 320-25 की रेंज के ऊपर के। चलो हम दोनों नोट डाउन कर लेते हैं। लेकिन मंथली चार्ट बेरिश अभी नहीं है, वो बेरिश और होगा 250 के नीचे, 250 के बिलो ही बेरिश होगा, उससे पहले तो बेरिश हो नहीं सकता। इतना हमें क्लियर हो गया। अब डेली चार्ट पे और देखते हैं, क्या पता कुछ और इंडिकेशंस निकल के आए। लेकिन मंथली चार्ट पे एक चीज और दिखाना चाहूंगा, आप रेड कैंडल को देखिए। ये जो रेड कैंडल है इनके हाई के ऊपर मार्केट जो है वो ग्रीन कैंडल नहीं बना पा रहा था। देखिए इनके हाई के ऊपर एक भी ग्रीन कैंडल नहीं बन पा रही। ये फर्स्ट टाइम है कि कोई रेड कैंडल के हाई के ऊपर ये फर्स्ट टाइम इतनी बड़ी गिरावट में कोई ग्रीन कैंडल बनेगी, तो ये अपने आप में एक पॉजिटिव साइन हो जाएगा। अब देखिए चीजों को लोग इस तरीके से सोचते ही नहीं है, क्योंकि उनको वेव समझ में ही नहीं आती, और वेव एनालिसिस करने को बोलो तो उनको समझ में आएगा नहीं, क्योंकि उनको लगता है कि वेव एनालिसिस एक ऐसी चीज है कि बस पैसे दिए, कोर्स किया और खत्म हो गया। ये वो नहीं है। हमारा जो वेव एनालिसिस प्रोग्राम है उसमें आप ट्रेनिज ग्रुप में लाइफ टाइम के लिए जुड़ते हैं। जो जुड़े हैं उनसे पूछ के देखो, वो बता सकते हैं आपको कि वहां पे मिलता क्या है, एक्चुअली वहां कितना सपोर्ट और कितना आनंद आता है काम करने में। क्योंकि हमें हिंट देने का हमारा काम होता है कि हाँ मैं ये स्टॉक ले रहा हूं और इसका रीजन ये है। अब आपको मैं बता भी दूं कि कोई स्टॉक सौ का और ये दो सौ जाएगा तो भी आप उसको होल्ड ही नहीं कर सकते। बीच में जैसे ही वो स्टॉक करेक्शन करेगा आप बेच दोगे। लेकिन जब आपको रीजन पता होगी, जब आपने ट्रेनिंग कर रखी है, रीजन पता होते हैं कि इसको क्यों रखना है, तो आप उसको नहीं बेचते, वरना आपसे बिक जाएगा। रिस्क मैनेजमेंट पता हो, कितने परसेंट कितने पे बुक करना है, कैसे काम करना है, तब आपसे वो स्टॉक होल्ड होते हैं, वरना होल्ड हो ही नहीं सकते। तो ये सारे वेव्स का कहानी है। तो इतना क्लियर हुआ कि मंथली चार्ट भी अभी फिलहाल बुलिश होने जा रहा है, बेरिश तो बिल्कुल भी नहीं है। और इस मंथ की क्लोज अगर इन लेवल्स के ऊपर होती है तो ये डेफिनेटली बुलिश हो ही जाएगा। आइए अब बात करते हैं डेली चार्ट की। मैं आपकी स्क्रीन पे डेली चार्ट लगाना चाहता हूं। Let's have a look. यहां पर मैंने कन्वर्ट किया, ये आपके पास डेली चार्ट, और देखिए डेली चार्ट हमारे स्क्रीन पे आ गया। इस गिरावट के डाटा को मैं हटाता हूं। साथ में मैंने यहाँ पे लगा रखा है दो सौ दिन का मूविंग एवरेज जो हमारा लगा हुआ है यहाँ पे, उसको भी आप ध्यान से देखिए। अब जरा इसको आराम से आप देखिए, सोचिए समझिए चीज़ों को कि पहले चलिए पूरा हिस्ट्री दिखाता हूँ। पहले देखिए इस मूविंग एवरेज के नीचे स्टॉक आने से मना कर रहा था कि नहीं आऊंगा, जैसे ही आया फिर उसके ऊपर देखो इसके आसपास आते हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस आ जाते कि नहीं जाना ऊपर। तो ये लेवल अपने आप में इंपॉर्टेंट है कि नहीं है? इस स्टॉक ने उस लेवल को इंपॉर्टेंस दी कि नहीं दी? दी तो हमें इसको भी देनी पड़ेगी, नहीं देता तो हम भी नहीं देते, इसने दे रखी है तो हमें देनी होगी। आइए अब चलते हैं, यहाँ पर हम बात करते हैं आज की डेट की। तो देखिए आज की डेट में ये इन लेवल्स को काटने की तैयारी कर रहा है और एक अटेम्प्ट में नहीं कर रहा है, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीन अटेम्प्ट यहाँ पे रिजेक्ट हुए हैं। अगर इसे जूम इन करके आप देखेंगे अपने चार्ट पे आपको दिखेगा रिजेक्ट होने के बाद स्टॉक यहाँ पे निकलने की तैयारी कर रहा है। बट फिर भी इस चार्ट को देख के ऐसा लगता है कि यहाँ पर price wise correction almost done है, बट टाइम वाइज थोड़ा सा पेंडिंग है, इसको देख के ऐसा लगता है। अब करना क्या है, मेन चीज वो है, डेली चार्ट क्या बोलता है? डेली चार्ट कहता है कि मैं बुलिश हो चुका हूं, वीकली बोलता है 315, मंथली बोलता है 325। अब किया क्या जाए, कंफ्यूजन की चीज तो ये है। डेली तो साफ साफ बोल रहा है कि मैं बुलिश हूं और मेरे लिए सपोर्ट अब क्या हो गया, दो सौ पचास रुपए का इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक सपोर्ट है। और छोटे सपोर्ट की बात करो कोई तो यहाँ पर आप लगभग दो सौ पैंसठ रुपए के आसपास एक छोटा सपोर्ट भी कह सकते हो कि मैंने बनाया है। ये वीकली सॉरी डेली चार्ट में बोल रहा है कि मैं सब तरीके से बुलिश होने जा रहा हूं। और अगर आप ध्यान से देखोगे, देखिए मैंने इस टाइप से फॉर्मेशन बनाई है। अब जो है मैं इस फॉर्मेशन को थोड़ा थोड़ा ऐसे ऐसे करके चेंज करने की कोशिश कर रहा हूं। ये कौन बोल रहा है? डेली चार्ट बोल रहा है। वीकली और मंथली अभी इसमें कह रहे हैं टाइम है। तो अब किया क्या जाए, मेन कहानी तो ये आती है। तो इसके लिए हम वापस किस पे चलेंगे, वीकली एंड मंथली चार्ट पे। Have a look, यहाँ पर मैंने आपके सामने वापस लगाया है ये वीकली और मंथली चार्ट। ये मंथली चार्ट है। चलिए इसी पे समझिए पहले थोड़ा सा कि अभी किया क्या जा सकता है। देखिए जिनके पास ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, मैं बात करता हूं जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, इन्वेस्टेड कहां से हैं? ऑलरेडी ऊपर से ही होंगे, मोस्टली यहीं से होंगे, ऊपर से इन्वेस्टेड है। तो वो अब क्या करें? देखिए कोई भी स्टॉक जब अपने हाई से 52% करेक्ट हो गया तो अब बेचने में कोई समझदारी नहीं है कि आप बेच के उसको स्विच करो, अनटिल अनलेस आपके पास कोई ऐसा ऑप्शन हो जो कि यहां से डबल या ट्रिपल रिटर्न आपको दे सके, तब तक बेचने में कोई समझदारी नहीं दिखती है। तो अब ऐसी सिचुएशन में किया क्या जाए, तो एक काम किया जा सकता है कि ये स्टॉक यहां पर कुछ क्वांटिटी में, अगर आपके पास ऊपर से लिया हुआ है, थोड़ी बहुत क्वांटिटी में यहाँ पे एड मोर किया जा सकता है, पूरी क्वांटिटी में नहीं, थोड़ी बहुत क्वांटिटी में यहाँ एड मोर किया जा सकता है, because stock is about to turn bullish and कुछ और बचाना चाहिए। अब आप कहेंगे क्यों? वो इसलिए कि ये प्री कोविड हाईज को अगर टेस्ट करने आता है बुरी से बुरी सिचुएशन में, आपके और मेरे हाथ में क्या रिस्क रिवॉर्ड, बाकी किसी को कुछ नहीं पता। रिस्क रिवॉर्ड कैसे मैनेज होगा कि यहां पर एड मोर मैंने कर लिया, थोड़ा सा थोड़ा फंड बचाऊंगा, क्यों बचाऊंगा, वो मैं कहां लूंगा, यहां पर ऐड करूंगा, यहां पे add more to, add more to, यहां पे सेकंड पारी का एड मोर करेंगे। तब तक हमें निश्चिंत और चिंता मुक्त रहना है, क्योंकि ऑलरेडी हम इन्वेस्टेड हैं तो हमें यही करना होगा। अगर मैं होता तो यही करता। देखिए आप पहली गलती क्या करते हो, एकदम हाई पे आने के बाद इन्वेस्ट करते हो। दूसरी गलती क्या करते हो, स्टॉप लॉस नहीं रखा। तीसरी क्या, अब रॉन्ग प्राइस पे बेच के और गलती करोगे क्या, कितनी गलतियां करोगे भाई साहब, फिर लॉस खाओगे ही। तो अब दो गलतियां होने के बाद भी आप बचे हुए हो, कोई दिक्कत नहीं, आप इसको सुधार सकते हैं। ये प्लानिंग होती है, मेरी प्लानिंग यही होती है अगर किसी स्टॉक में हाई इन्वेस्टेड हो गया है तो।
सेकंड चीज अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे, कोई कहता है कि नहीं मैं फ्रेश इन्वेस्ट करना चाहता हूँ कि यार कंपनी अच्छी है, क्यों ना इसके अंदर मुझे फ्रेश इन्वेस्टमेंट का मौका मिल रहा है, तो यहाँ पर इस प्राइस पे फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं क्या? जी मेरा जवाब सुनिए, अगर मैं यहाँ पे हूँ तो मेरा डेफिनेटली डेफिनेटली यहाँ पे 60 से पैंसठ टका अमाउंट जो है वो इन्वेस्टेड हो जाएगा। वो 60 से पैंसठ टका अमाउंट मेरा इन्वेस्टेड हो जाएगा 290 के आसपास। मैंने इस स्टॉक को कल ही बाय किया है, 195 क्वांटिटी है और इतनी ही एक बार ली है, क्योंकि बाकी नीचे आएगी तो लेंगे, कुछ और करेंगे। अभी मेरे पास फंड इतना ही था तो लगभग पचास पचपन हज़ार के माल लिया है हमने। लिया क्यों है सुनिए, फ्रेश इन्वेस्टमेंट के लिए 60 से पैंसठ टका रिमेनिंग कब लेना है, जब 200 के आसपास आएगा तब मैं इसको ऐड करूंगा। लेना मुझे 2 लाख का था, फंड इतना ही है तो एक बार इतने में ही काम करना पड़ेगा। फंड और आएगा, कहीं से और रिलीज होगा, किसी स्टॉक में प्रॉफिट आएगा तो उससे और कर लेंगे। फिर यहां पर अब देखिए आगे, यहां रिमेनिंग हमने ऐड किया, उसके बाद हमें क्या करना है, मिनिमम इसको कितना टाइम देना होगा, 2 इयर्स का टाइम हमें देना होगा। 2 इयर्स का मिनिमम हमें टाइम देना होगा। और यहाँ पर रीजनेबल रिटर्न आएंगे। रीजनेबल रिटर्न यानी कि 40-50 टका रिटर्न 2 साल में मिल गए, then it is very good. ये रीजनेबल रिटर्न्स आएंगे, अच्छे रिटर्न्स कहेंगे इनको हम। ये ऐसा नहीं होगा कि 2 साल कोई रिटर्न नहीं मिलेगा, अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे मिल सकते हैं। कब मिल सकते हैं, जब आप कुछ अमाउंट यहाँ पे ले लेते हो, कुछ अमाउंट के लिए 200 का वेट करते हो और फिर वेट करो, चालीस पचास टका ईजी रिटर्न आपको मिल सकते हैं। ये फ्रेश इन्वेस्टमेंट वालों के लिए। अब कोई बोले मेरे को 10 गुना रिटर्न चाहिए, तो ये स्टॉक आपके लिए नहीं है। सिंपल सी बात है, क्लियर आपको करना है कि आपको चाहिए क्या, तो ये क्लियर हो गया। तीसरी कैटेगरी आएगी कि यहां पर कोई फ्रेश ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी है क्या, क्या यहां पे कोई फ्रेश ट्रेड की या फिर स्विंग की अपॉर्चुनिटी है क्या, is there any swing here? बिल्कुल है, बिल्कुल है, बट वो थोड़ी सी रिस्की है, तो मैं उसको भी एक्सप्लेन करना चाहूंगा, करूंगा मैं उसको एक्सप्लेन आपके सामने वीकली चार्ट पे, ताकि देखो आपके समझ आए। मेरा मोटिव कोई स्विंग ट्रेड बताना नहीं होता है, मेरा मोटिव समझाना होता है। अब इस चीज़ को कुछ लोग समझेंगे, कुछ लोग नहीं समझेंगे। देखिए ये स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी यहाँ पे जरूर बन रही है, क्योंकि कई हफ्तों के कंसोलिडेशन के बाद में स्टॉक ऊपर आने की चेष्टा कर रहा है। तो अभी 290 के आसपास स्टॉक है, बिल्कुल स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी बनती है। इस केस में 265 इंपॉर्टेंट लेवल होगा। देखो रिस्की है टोटल, हो सकता है कट जाए, बिल्कुल रिस्की है, जो रिस्क ले सकते हैं उसके काम का है। मैं तो बिल्कुल नहीं कहता बाय करो स्विंग के लिए भी। 265 इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। ऊपर में 290, अभी 290 के आसपास है, ऊपर में 313, 330 और 345 प्लस के गेट जो है वो स्टॉक खोलता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि स्टॉक का फॉर्मेशन उस हिसाब से बन चुका है कि अब ये कह रहा है कि मेरे को निकलने दो भाई साहब, बहुत टाइम रख लिया आपने मेरे को इस कैद में, मेरे को एक बार तो एक मूव लेना ही है। अब देखो क्या होता है, कुछ लोग क्या करते हैं, यहां पर पूरा बुक करेंगे, कुछ लोग यहां पे आधा बुक करके आधे को क्या करेंगे, कॉस्ट टू कॉस्ट के साथ होल्ड रखेंगे, कुछ लोग यहां पे चालीस टका बुक करेंगे, यहां चालीस करेंगे, यहां बीस करेंगे। वो अपने ऊपर है कि किसका रिस्क कैसे अलाउ करता है, किसको कितना टाइम अलाउ करता है, वो वैसे करना है। बट ये लेवल्स पॉसिबल है, 265 के इंपॉर्टेंट के साथ। स्विंग भी बनता है, ये रिस्की स्विंग है, बिल्कुल बिल्कुल रिस्की स्विंग है, लेकिन बनता तो है और वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो यहाँ पे ट्रेडर इन्वेस्टर के लिए जो जो हो सकता था मैंने बताया है। आप लोगों का क्वेश्चन था क्या करें, तो उसका आंसर मैंने दिया है कि अगर ऊपर से ले ही लिया, एक बार कर ही ली गलती तो कर ली, तो अब एक बार और गलती मत करो, कर ली तो कर ली, अब वापस नई गलती नहीं होनी चाहिए। साथ में एक चीज़ और दिखाता हूँ, ये देखिएगा, यहाँ पर देखिए किस हिसाब से स्टॉक अचानक ऊपर जाता है फिर नीचे आता है, फिर अचानक ऊपर फिर नीचे, फिर अचानक ऊपर फिर नीचे। अगर इसको आप गौर से समझेंगे ना, आपको एक चीज़ पता चलेगी कि जो काम होना था ना वो यहाँ पर मतलब 21 के अंदर ही हो गया था, 2021 के अंदर। उसके बाद तो इसने ये लेवल तो खाली टाइम पास के लिए काम किया था, इसमें कमाई नहीं हुई होगी किसी की, खाली टाइम पास हुआ होगा। सेम ऐसे ही हो रहा है, देखो यहाँ पर ऐसे आया, फिर ऐसे नीचे आता है, फिर ऐसे नीचे आता है। तो अब ये अगर इनको काट के निकलेगा ऊपर की तरफ तो बुलिश होगा कि नहीं होगा वो आप मुझे बताइए। मुझे जहां तक नॉलेज है थोड़ी बहुत, उसमें मुझे लगता है कि बुलिश होगा। फिर भी देखो आ, मेरी नॉलेज भी पूरी धरी की धरी रह सकती है और हो सकता है मेरा एनालिसिस गलत हो, और उसके लिए मैं आपसे पहले से ही क्षमा मांगता हूं कि मेरे से कोई त्रुटि है तो क्षमा कर दीजिएगा। बट ये एनालिसिस जो मैंने करी है अपनी तरफ से मैंने बेस्ट दिया है कि आप लोगों को समझ आए कि इसके पीछे के रीजंस क्या है, लॉजिक क्या है और हमारे हाथ में क्या चीज़ें हैं, हम उसे कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। हम न्यूज़ के पीछे भागते रहेंगे, हमें कुछ नहीं मिलेगा। हम अपने रिस्क रिवॉर्ड को कंट्रोल करना सीखेंगे, प्लानिंग समझेंगे, वेव्स को समझेंगे, तो हमारे हाथ में बहुत कुछ होगा और हम अपने पोजीशंस को मैनेज कर पाएंगे। क्योंकि इसराइल क्या करेगा या हमास क्या करेगा वो आप और मैं कंट्रोल नहीं कर सकते। कल को मोदी जी के मूड में आ गया कि पाकिस्तान को तबाह करना है, वो रात की रात तबाह कर सकते हैं और हमें पता है वो कर देंगे, एक दिन लगेगा उनको, वो कर देंगे तबाह। तो उस वक्त क्या होगा, उसके अगले दिन मार्केट में क्या होगा, ना आप कुछ कर सकते हैं ना मैं कुछ कर सकते। तो जो चीज़ हाथ में है उसको कंट्रोल में लेके हमें आगे बढ़ना है, परेशान नहीं होना है कि कल क्या होगा परसों क्या होगा। हमारे हाथ में क्या है कि हमें इतना अमाउंट ही लगाना है, एक बार रिमेनिंग अमाउंट को रखना है कि नीचे आए कभी कुछ भी हो तो हमें लेना है, तो वो चीज़ आपको क्लियर करनी है। बाकी ऐसी एनालिसिस अगर आपको सीखनी है वेब एनालिसिस में आइए, डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स है, फीस वगैरह सब कुछ मेंशन है, पहले देख लीजिए। उसके बाद अगर आप इंटरेस्टेड हो तो नेक्स्ट बैच के लिए रजिस्ट्रेशन कराने के लिए इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। टाइमिंग रहेगी सुबह 10 से शाम को 7 तक, Monday to Sunday all day open रहती है हमारी लाइन, हमारा ऑफिस ऑल डे ओपन रहता है। बीच में हमें छुट्टी जरूर दे देते हैं हम अपने स्टाफ को, बट ऑल डे ही ओपन रहता है। तो अगर चाहते हैं तो मंडे टू संडे कभी भी आप सुबह 10 से शाम को 7 तक इस नंबर पे कॉल करके वेब एनालिसिस की जानकारी भी ले सकते हैं, रजिस्ट्रेशन भी करा सकते हैं। बट एक बार फीस स्ट्रक्चर आप नीचे जरूर पढ़ लीजिए ताकि आपको क्लियर हो जाए कि वाकई में आप करना चाहते हैं या आप एक बार वेट करना चाहते हैं। हो सकता है शायद एक बार आप करना ही चाहें और वेट भी करना चाहें, तो आपको क्लियर हो जाएगा, एक बार पढ़ना समझदारी होगी। साथ में अगर हमारे Whatsapp ग्रुप से कनेक्ट होना चाहते हैं जहां पर मैं इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर कर रहा हूं, तो उसके लिए आपको चैनल पे डायमंड मेंबरशिप लेनी होगी। दो मेंबरशिप है, आपको जल्दी ही 159 वाली मेंबरशिप डिसकंटिन्यू होती हुई दिखेगी, सिर्फ एक मेंबरशिप रहेगी डायमंड मेंबरशिप, वो आपको लेनी होगी और आप हमारे Whatsapp ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। वहां पर इंपॉर्टेंट अपडेट हमारी आती रहती है और कुछ स्विंग के जो लेवल्स है वो हम वहां पोस्ट करते हैं। ध्यान रखिए कोई बाय सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं आती, आप कुछ पूछना चाहे वो पूछ सकते हैं वहां पे, और वहां पर कुछ हमारी तरफ से इंपॉर्टेंट अपडेट होती है तो मैं ज़रूर शेयर वहां कर देता हूं। बाय सेल की रिकमेंडेशन वहां नहीं आती है, वो आप समझ लीजिए, मैं डायरेक्टली समझाना चाह रहा हूं, वो नहीं आएगी। और अगर आप उस ग्रुप में परमानेंट जुड़ना चाहते हैं तो आपको ज़ेरोधा एंजल ऐप Stocks में लिंक डिस्क्रिप्शन में अकाउंट खुला के हमारे साथ जुड़ना है, इस नंबर पर डिटेल भेजनी है। आई होप आपको सब कुछ क्लियर हुआ है। फिर भी कोई डाउट हो कमेंट करिए और कॉल भी कर सकते हैं इस नंबर पर। अगले वीडियो तक के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।